कम खर्च में जीला मुख्याले पहुंचना गिजार्थी भी जाते हैं मरीज भी जाते हैं और उसके अलामा ये पहले से जो सुदा था उसको सुदा भटा दिया गया है इस लिए इस सुदा को चालुक किया जाए क्योंकि हम लोग के आना जने में जोड़ा परफानी हो रहा है इसको चालुक तबने का सिर्वास्तो महा सचीव रक्सोल चेंबर ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्रीज यह प्रोप्राइटर भी है चित्रलेखा साड़ी सोरूम के इन से मेरा एक ही सिधा सवाल है कि आखिर रक्सोल में इंटर सिटी का मामला आज कापी ज्यादा गर्म होता ज परिप्यक्ष में बिद्यार्थी से लेकर मरीज घरवाले बच्चे सब और एक एक आदमी रक्सोल एरख्यत्र के एक एक आदमी यह रक्सोल परीख्यत्र के एक एक आदमी की ज़रुरत है हो सुबह से घर से निकलकर कम खर्च में जीला मुख्याले पहुँचना बिद्यार्थी भी जाते हैं मरीज भी जाते हैं और उसके अलावाइए यक एक आदमी की ज़रुरत है किसी नखिसी काम से कोट में जाना जीला मुख्याले के लिए ट्रेन चाहिए थे था सुबह- पहुचा रही थी अभी उसके विकल्प की रुप में जो ट्रेन दी गई है एक ट्रेन है चार पजास में मुझेफ़ पुरही रुख जाती है एक ट्रेन जाती है भाया सिधा मडियोकर वो पूरी उमीद पूरी नहीं कर पा रही है ट्रेन ठीक है हमारे भी मुत्यारी जिला के पूरा होना चाहिए इसमें हम लोग सहयोग किसी का भी हो करते हैं और समर्थन दे कर रहा है इसका धन्यवाद ग्रिजा वस्त्राले पोस्ट ओफिस रोड रक्सॉल इंटर सिटी एक्सप्रेस को लेके जो आज बात्चीत चल रही है कापी चर्चाओं में है आप उस पे क्या कुछ कहेगी क्याना है कि रक्सॉल बासिय के लिए पहले से जो सु इसा नहीं लग रहा है कि वह तो बास सही है कि किया जाए लेकिन काफी दिनों से बंद उसको उसको देखते हुए उसको चालू किया जाए कि हम लोग कटना ही हो रही है